हेलो दोस्तों, मैं हूं अमरदीप सिंह, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल CGPSC KNOWLEDGE में। दोस्तों, जो हमारी to the point video series चल रही थी उसमें आज हम पार्ट जो कवर करने वाले हैं, जो हाल ही में अभी चर्चा में रहे हैं, भीमसेन देव, जो कि आदिवासियों के प्रिय देवता के रूप में भी जाने जाते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है, इस वर्ष बस्तर संभाग में जो है औसतन बारिश भी नहीं हुई है, जिसके कारण वहाँ जो है खेती प्रभावित हो सकती है। और आदिवासी जो है वो भीमसेन देव को अपना वर्षा का देवता मानते हैं, तो वो उनको प्रसन्न करने में लगे हुए हैं ताकि वहाँ पर वो वर्षा हो सके। तो आज की क्लास में हम यही कवर करने वाले हैं कि भीमसेन देव किस प्रकार से वर्षा के देवता के रूप में जाने जाते हैं और आदिवासी कहाँ इनको प्रसन्न करने के लिए पूजा अर्चना कर रहे हैं। ये पाठ हम आज की क्लास में कवर करने वाले हैं। इसमें कुछ फैक्चुअल नॉलेज रहेगी जो आपके पेपर की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है और पेपर में पूछी जा सकती है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। तो चलिए चालू करते हैं हम भीमसेन देव, जिन्हें भीमा देव के नाम से भी जाना जाता है। तो खबर सबसे पहले पढ़ते हैं। बारिश के लिए भीमसेन के पत्थर को हिलाया गया। दंतेवाड़ा के उदेला पहाड़ी पर सौ गांव के पुजारी और ग्रामीणों ने की पूजा अर्चना पचास पचास साल से चली आ रही है परंपरा। तो इतनी से ही खबर में आपके लिए दो तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं कि ये भीमसेन के पत्थर को हिलाया गया। तो भीमसेन का पत्थर कहाँ पर स्थित है? तो वो है दंतेवाड़ा के उदेला पहाड़ी पर। तो आपको याद रखना है, बारिश के लिए भीमसेन के पत्थर को हिलाया गया। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पेपर में पूछ सकता है कि भीमसेन का पत्थर कहाँ स्थित है। तो भीमसेन का पत्थर जो है वो दंतेवाड़ा के उदेला पहाड़ी पर स्थित है। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, उदेला पहाड़ी कहाँ पर स्थित है? तो वो दंतेवाड़ा पर स्थित है। तीसरा क्वेश्चन कि बारिश के देवता आदिवासी किसे मानते हैं? तो बारिश के देवता भीमसेन देव को मानते हैं। ठीक है, यानी जब बारिश कम होती है तो भीमसेन देव की पूजा करते हैं, जिससे बारिश हो जाती है। तो इस खबर को मैं आगे आपको समझाता हूं। देखिए, यहाँ पर जो है बस्तर के आदिवासियों के प्रमुख देव भीमा देव माने जाते हैं। उनकी मान्यता है कि जब भीमा देव सक्रिय होते हैं तभी खेती होती है और इंद्र देवता बारिश बरसाते हैं तो सिंचाई होती है जिससे अन्न पैदा होता है। तो यानी भीमसेन देव को मुख्य रूप से खेतीहर देवता कहा जाता है, यानी खेती का देवता। ऐसा माना जाता है कि जब भीमसेन देव सक्रिय होते हैं, यानी जब खेती करने लगते हैं या खेती के लिए उनका मन होता है, तभी इंद्रदेव जो है वो बारिश बरसाते हैं। तो इसलिए जो है आदिवासी क्या के दंतेवाड़ा में जाकर जो पहाड़ी है वहां पर भीमसेन के पत्थर को हिलाकर भीमसेन देव को सक्रिय करने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी पूजा अर्चना कर उन्हें जो है मनाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो सक्रिय हो और इंद्र देवता बारिश बरसाए।
बस्तर की भतरी बोली में कहावत है, नांगर धरला भीमा पानी देला इंदर। तो देखिए जो आप यहाँ पर भीमसेन देव की एक पिक्चर भी देख रहे हैं, फोटो भी देख रहे हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि वो अपने हाथों में जो है वो नांगर यानी हल पकड़े हुए हैं। तो आप इससे भी एक फोटो से ही अनुमान लगा सकते हैं कि भीमसेन देव जो है खेतीहर देवता है, और जब ये खेती करने के लिए सक्रिय होते हैं तभी इंद्र देवता क्या करते हैं, बारिश बरसाते हैं, ऐसा आदिवासियों का मानना है। तो बस्तर की भतरी बोली में भी कहावत है, नांगर धरला भीमा यानी हल को पकड़े हैं भीम और, और पानी देते हैं इंद्र देवता। क्लियर है? तो बारिश ना होने पर यह माना जाता है कि भीमा देव नाराज है और उन्हें मनाने के लिए गुड़ी यानी मंदिर में विशेष पूजा अर्चना की जाती है और मन्नतें मांगी जाती है। तो यहाँ पर जो है आपको अगर पूछा जाए निम्न में से कौन से आदिवासी देवता वर्षा के लिए माने जाते हैं, तो वो तब भी आपका आंसर भीमा देव होगा। भले ही भीमा देव जो है खेतीहर देवता है, लेकिन आदिवासी जो है वर्षा ना होने पर इन्हीं की पूजा करते हैं, तो इन्हें वर्षा का देवता भी बोला जाता है। तो वर्षा देवता पूछा जाए तब भी भीमा देव या भीमसेन देव, खेतीहर देवता या खेती के देवता तब भी भीमसेन देव या भीमा देव। एक क्वेश्चन यहाँ पे एक और बन सकता है और पेपर में एक बार व्यापम में पूछा भी गया है कि निम्न में से कौन से आदिवासी देवता जो है जिनका शरीर सांप से लिपटा हुआ रहता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो फोटो में आप उनकी पगड़ी के रूप में भी सांप लिपटा हुआ है, शरीर में क्या रंग में सांप लिपटा हुआ है। तो यहाँ पर जो है ये भी क्वेश्चन पेपर में बनता है, तो आप याद रखिएगा, पिक्चर से ही आपको याद हो जाएगा भीमसेन देव। क्लियर है? तो यहाँ पर तीन चार चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गई, वर्षा के देवता, खेतीहर देवता, और यहाँ पर अगर हम देखें तो जो पीछे मुख्य रूप से अगर देखें तो दंतेवाड़ा की उदेला पहाड़ी में भीमसेन पत्थर है। तो ये खबर से यहाँ पर ये क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा जा सकता है। तो उम्मीद करता हूँ कि कुछ आपको नई जानकारी यहाँ पर मिली होगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिलहाल के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। जय भारत, जय छत्तीसगढ़।